हाई फैन्स वेल्कम बेक टो मैं यूटीब चैनल तो देखिए हमने अपनी लास्ट वीडियो में यह एक से दो नंबर के काना जी का घहरा बनाना बता है था कि हम इस गहरे को किस तरीके से बनाएंगे बहुत ही प्यारी से इसमें डिजाइन हमने बनाई है यह है इसका बैक सा तो आज हम बनाएंगे इसकी चोली तो चलिए देखते है कि चोली हम किस तरीके से बनाएंगे और देखे मैं आपको घहरे में एक चीज और में बता हूं यह देखिए मैंने इसमें डिजाइन एक दो तीन चार पांक छे साथ आट नो दस ग्यारा बारह तेरा ठीक है मैंने चीजएं बनाएं अगर हम 10 बारह डिजाइन भी बनाएंगे तब भी ए इस तरीके से बनाएंगे थोड़ा उटके आए तो घहरे हमारा अच्छी से बनाएंगे खाइए तो देखे अगर हम आपको बड़े लड्डू गोपाल के लिए इक आपनानाती साथ अगा बंड़े वीडियो देख सकते हैं तो मैंने आपको बताया कि आप चार-चार फंदे बढ़ाते चाहिए और एक इक नमबर के लड़ो पाल का यहीरा बढ़ा होता जाएगा ठीक है तो चलिए देखते हैं कि इसके हम चोली किस तरीके से बनाएंगी तो देखिए चोली बनाने के लिए मै दू सलाईयां पर्ल में बना लेंगी दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा ठीक है एक सलाई कम्प्रीट हो गई और हम दूसी साइट में है है दूसी साइट से भी हम बारा फंदों को उल्टा उल्टा बना लेंगी तीन चार पांच छे कि अज़िए कि अज़िए कि दो सलाईयां हमने इस पर बनाकर कम्प्लीट कर लिए अब देखिए हम तीसरी सलाई में है तो तीसरी सलाई में हमारे जो ट्रेस में उन लगी हुए जिस कलर की जिती भी होने हैं हम सभी कलर इसमें यूज करेंगे था में इसमें मर्जेंटा कलर लेंगे मर्जेंटा कलर से हम एक सलाईज में पर्ल की निकाल लेंगे इस तरह से हुए कि एक सलाई हमने पर्ल की निकाल देंगे जो भी हमारा एक्स्टा चैट है यहां पर हम इसको कट करके अलग कर देंगे साइल है अब यहां से एक और दू टीक है दो फन दे तो हमने ऐसे ही उल्टे बना ली अब देकिए एक फंदा उल्टा बनाया अब इसको निकालनेगे नहीं वापस पीछे फंदा लेकर जाएंगे दागा लेकर जाएंगे एक पंदा सीधा बना दे तो एक फंदा हमने बढ़ा धिया फिर से एक फंदा उल्टा दागा पीछे ऍफंदा सीधा और लास्ट के दू फंदों तक हम इसको एसे ही बढ़ाते हो जाएंगे दागा आगे 1 पंदा उल्टा अधना सीधा data अंगे पंदा उल्टा उतारेंगे दागा अपनी तरफ दागा उल्टा नहिंखे सीधा फंदा बना देगे दागा अपनी तरफ दागा उल्टा पीछे पर देखे हमारे पास दो दो फंदे बची हैं जिनको हम उल्टा बना लेंगे अब बारा फंदों में से हमने चार फंदे तो इसके ऐसे ही अतार लिया ठीक है और आठ फंदों को हमने डबल कर लिया है तो टोटल हमारे पास 20 फंदे हो गए है ठीक है कि आठ फंदों पर हमने डबल किया 16 फंदे होगे दो इधर होगे अठारा और बीस फंदे होगे और अब हम यहां से देखिए दूसरा कलर ले लेंगे जो है हमारे पास ग्रीन कलर अगर अब चाहे तो लगा सकते हैं अगर इसके परना चाहते हैं तो वह भी कर सकते हैं ठीक है अब कर दो कर दो यहां से हम सभी फंदों को ओल्टा ओल्टा बना लेंगे कर दो कि अपीज फंदा को टाउट अपना दिया ठीक है और अभी यहां से हम फिल से अभी फंदा को टाउट अपनाएंगी बढ़ेंगे नहीं कोई भी फंदा हम यहां से सभी फंदा को टाउट बना लेंगे अब देखे सीधी साइट में आगए अब सीधी साइट में हम यहां से वाइट कलर लेंगे तो वाइट कलर से भी हम सभी फंदा को टाउट बना देंगे कि कि अब बेकी सीधी साइट पर आ गए तो दो फंदों को तो हम बनाएंगे यहां पर उल्टा ठीक है और फिर से हम यहां पर फंदे बढ़ेंगे एक उल्टा बनाया पीछे किया सीधा फंदा बनाती हम इसको पार देंगे इसी तरीके से लास्ट के दो फंदों तक हम ऐसे ही फंदे बढ़ाते जाएंगे ठीक है 16 फंदे थे हमारे यहां पर 16 दूनी 32 फंदे हो जाएंगे ठीक है और टोटल जो हमारे फंदे वह होंगे 36 ठीक है 32 फंदे हमारे यह जाएंगे और चार फंदे आसपास की कि अब इदिके उल्टी साइट में आवे सभी फंदों को बना देंगे 36 फंदे हमारे पास टोटल 36 फंदों को हम उल्टा उल्टा बना देंगे सीधी साइट बाएंगे आर्म हूल और बैक और फ्रेंट पार्ट बनाएंगे अब देखें यहां सी एक फंदा हम उतार लेंगे दूसरा फंदा बनाएंगे तो तीन चार पांच ठीक है पाच फंदे हमने उल्टी बनाएंगे और अब यहां से दो का एक करेंगे एक वापसलाई में लिया दो वापसलाई में तीन चार पांच छे साथ और एक आठ ठीक है हमने आठ फंदे यहां पर बन कर दिए अब फिर से देखें एक फंदा सलाई में हैं दो से साथ ET शे साथ 8 9 10 यहां पर हमने 10 इसलिए लिये हैं कि देखें, फ्र Chi except मैं पांच फण söyle एक सैज में और दूसी साई में भी हमारे पांच फण democrats रहेंगे तो धुनों मलाकर अमारे पास 10 हो जाएंगE जितने फंदे हमारे फ्रेंट में होंगे दौनों वेंटे रहेंगे अगर एकाद फंदे अगर वेक्साइडलमें एक्स्या है तो वह हम ले सकते हैं दौनों में से कम नहीं होना जाहिए जितना हमारे फ्रेंट पार्ट में दौनों में रहेंगे उतने दौनों को बिलाकर हमारे बैक साइड में हो जाएंगे तो दस बंदे मैंने यहां पर बैक साइड में ले लिया आप देखे एक दू का एक कर दिया कि दू कि तीन कि चार कि पांच कर दो कि ची कि साथ कि अब ठीक है और एक फंद हमारी सलाई में आप देखे यहां पर भी हमारे पास पांच फंदे हैं दो कि तीन चार और पांच ठीक यहां पर हमारे पांच फंदे होए यह आर्मों लोगा और अगर आप चाहिए तो यहां से कलर भी चेंज कर सकते हैं अगर नहीं करना चाहते हैं तो भी आप इसको छोड़ भी सकते ठीक है तो मैं इसी से बनाऊंगी जो वाइट कलर है सभी फंदों को जोइन कर देंगे तीन चार पांच ठीक है अब दीक जो बैक वाली फंदी को लेंगे थोड़ा टाइट करके शाथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा अब दीक दूसरा फ्रेंट पार्ट आगया सोला सत्रा ठारा उननिस दीस ठीक है अब बीस फंदे हुगे अब फिर हम एक बार इन्हें फिर से बनाएंगे उल्टा उल्टा अब देखें यहाँ पर हम पाइट को छोड़ देंगी ग्रीन कलर को ले लेंगे ठीक है ग्रीन कलर से दो सलहिया वनाएंगे उल्टी उल्टी अगर पुछोली की हाइट और ज़धा रखनी है तो फिर 116 अंब मर्जय अकी निकाल सकते हैं थीक है दो जॉझा भाज़ादोटरोटरोटर्यी तो यह दो पीहलों प्रादोटरर हैं कि दोस्त मिन्हपना बनाद करेंगे जैजिए झाले हैं कि दोखने सीठों और यो लिए बना अब ढएने से गहरत्वरोट पर णलीत Goldman सभ defendants नहीं आपको करते हैं सबी फंदों को दो का एक करते हुए है ठीक है तो फ्रेंस देखे एक बात और मैं आप से कहना जाओंगी कि देखे अगर आप मेरी चैनल पन नई है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा जरूर और अगर वीडियो भी पहली बार देख रहे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर अब आप यहां पर अब हम इसको बंद करते हैं सबी फंदों को दो कर देंगे इस तरह है कि दो का एक किया दो का एक करते हुए हम सभी फंदों को बंद कर देंगे तो फैस्ते की चोली हमारी बनकर हो चुकी है कंप्लीट अब बहुत ही प्यारी सी बहुत ही खुबशूरच सी चोली बनकर आई है दीखके हम इसको थोड़ा सा इस तरीके से खेला चाहिके इक गीरे के पोम हम इस तरीके से रखेंगे और ऐसे हम छोली को बना देंगे उपिए आप से जाए कि अगर आप सांबना साथ है तर वह भी कर सकते हैं अगर आप फरी को चोली के रखेंगे